Hi guys, welcome back to Disco in. मैं हूं शुभम और इस टाइम मैं हूं मध्य प्रदेश के छतरपुर ज़िले के गढ़ा नाम की जगह पर। और मेरे पीछे आप देख रहे होंगे क्या लिखा हुआ है। जी हाँ, मैं हूं bageshwar dham में, जहां के bageshwar जो महाराज हैं हमारे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री जी, काफ़ी प्रचलित हो रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि यहाँ पर लगती हैं अर्जियाँ। और क्या ये सच है क्या झूठ है, मैं उस पर ज़्यादा वार्तालाप बिल्कुल नहीं करूँगा। मैं आपको बताऊँगा यहाँ पर आप कैसे आएंगे, कैसे घूम सकते हैं, कैसे दर्शन कर सकते हैं, क्या क्या चीज़ें हैं और इतनी भीड़ यहाँ पर कैसे आने लगी है और यहाँ पर अर्जियाँ लगती कैसे हैं, क्या पैसे लगते हैं, क्या आप यहाँ पे फ्री में सारी चीज़ें कर सकते हैं, रहने की क्या व्यवस्था है, पंडाल कहाँ पर है, फ्री भोजन की सुविधा है कैसी है, सब चीज़ मैं कलेक्ट करके हमेशा की तरह आपको बताऊंगा। साथ ही साथ बताऊंगा पूरी इस ट्रिप में आपको कितना समय और खर्चा लगेगा। तो पूरी जानकारी के लिए पूरे वीडियो को ज़रूर देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलेगा। आप मुझे फेसबुक और इंस्टा पे फॉलो भी कर सकते हैं। तो आइए मेरे साथ चलिए और करिए bageshwar dham में बालाजी के दर्शन। जय बालाजी।
bageshwar dham की जय।
bageshwar जाने के लिए आपको आना पड़ता है खजुराहो और मैं पहुंच चुका हूं खजुराहो के रेलवे स्टेशन पर। वो भी मैं आपको दिखाता हूं बाहर से रेलवे स्टेशन। और यहां से लगभग आधा घंटा लगता है पहुंचने में। ये रहा स्टेशन, खजुराहो रेलवे स्टेशन है। नॉर्मल सा है, बहुत ज़्यादा बड़ा भी नहीं है पर ठीक ठाक सा है। और यहीं से आपको साधन मिलता है bageshwar dham के लिए। तो काफ़ी भीड़ भाड़ यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगी। और bageshwar dham के लिए ऑटो वगैरह से जाना है तो यहाँ पर बुलाते ही रहते हैं। तो अगर भीड़ देखना चाहते हो आप खुद देख सकते हो अपनी आंखों से।
खजुराहो रेलवे स्टेशन से bageshwar dham लगभग बीस किलोमीटर की दूरी पर है और स्टेशन से आपको चौबीस घंटे ऑटो मिल जाते हैं।
खजुराहो स्टेशन के बाहर कोई होटल्स वगैरह कुछ नहीं है और ये मेन जहाँ पे होटल्स वगैरह या सिटी है वहाँ से लगभग आठ किलोमीटर दूर आउटर में बना हुआ ये स्टेशन है। और साथ ही यहाँ पर अगर आसपास बाहर देखेंगे तो लाइटिंग भी ठीक से नहीं है। बाहर कुछ छोटे छोटे ना के बराबर के ढाबे हैं जहाँ थोड़े बहुत आपको खाने पीने की मिल जाएगी कुछ भी। मतलब अगर आप कहेंगे कि थोड़ा बढ़िया रेस्टोरेंट या फिर वैसा कुछ, यहाँ पे स्टेशन के बाहर कुछ भी नहीं है। और ऑटो वगैरह अभी तक देख रहा हूँ bageshwar के लिए तो बहुत मिल रही है और भीड़ भी जितनी है वो bageshwar के लिए, पर मेन खजुराहो के लिए अभी तक कुछ मिला नहीं है। मिलता है, क्या खर्चा लगता है वो मैं आपको भी बताता हूँ।
खजुराहो के लिए आपको बीस रुपए में शेयरिंग ऑटो मिल जाते हैं, जबकि bageshwar dham के लिए आपको शेयरिंग ऑटो पचास रुपए पर पर्सन देकर मिल जाते हैं।
तो bageshwar dham का जो एंट्री पॉइंट है, जो जहाँ से मोड़ है, वहाँ पे आ गया हूँ मैं। ऑटो पहुँच गई है और अभी कुछ दूर और आगे तक ऑटो जाएगी।
पहले बिल्कुल ये झुपड़िया टंगी थी बिल्कुल, मैंने कहा तना सी टेपरिया में रहते, कोई तो जानता ही ना है तो कि कहाँ bageshwar dham है,
अच्छा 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 अच्छा। हाँ हाँ हाँ
हाँ, बोलते हैं वीडियो में देखे।
नहीं कोई नहीं जानता था।
हाँ।
इसलिए फिर बब्बा की कृपा भाई उनके महात्मा जी की तो लो बस।
हाँ,
अच्छा, ये महाराज कब से ये कर रहे हैं ये कथा यहाँ?
जी महाराज तो कथा तो जी एवं दास महाराज जी जी तो अभी आए हैं।
हाँ,
नहीं, धीरेन्द्र शास्त्री जी
धीरेन्द्र शास्त्री जी कब से कर रहे हैं?
वे ये कथा तो एक पहली बार जग हुआ था,
क्या हुआ था?
जग माने वेदी
यज्ञ
यज्ञ यज्ञ यज्ञ।
वेदी हवन,
यज्ञ, अच्छा
यज्ञ
हाँ वेदी हवन हुआ था।
अच्छा अच्छा। कब हुआ था ये पहली बार?
सत्रह में बोल रहे हैं, दो हज़ार सत्रह में वीडियो देखे हैं।
हाँ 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 तो इस फिर बस उनकी bageshwar dham की कृपा है, लीला है उनकी, तो इसलिए मैंने सब होगा कृपा से।
अच्छा, दो हज़ार सत्रह से। अच्छा अच्छा। हाँ हाँ
लोगों की कमाई भी इधर बढ़ गई, रोजगार मिल गया।
हाँ, जब गरीब आदमी थी यहाँ कुछ नहीं मिलता था, आउट एरिया था, तो उनके भाग खुल गए।
हाँ हाँ हाँ।
और यूं ही बातों बातों में मैं पहुंच गया bageshwar dham और इन्हीं रास्तों पर कई जगहों पर आपको मुफ्त रहने की भी सुविधा मिलती है। हालांकि यहाँ पर ना प्रॉपर वॉशरूम होता है और ना सोने के लिए सेपरेट रूम।
पहुंच गया हूं मैं अभी पार्किंग एरिया में। कह रहे हैं कुछ लोग कह रहे हैं यहाँ से चार पाँच किलोमीटर है, कुछ लोग कह रहे हैं कि यहाँ से एक किलोमीटर है, एक किलोमीटर है। मतलब एक तरह से पूरी बदलाव हो जाना, जहाँ कोई नहीं आता था या फिर लोकल्स ही जानते थे, तो अब देश क्या देश के बाहर भी लोग जान रहे हैं। और भीड़ जो यहाँ दिख रही, यहाँ आकर पता चल रही है, यूट्यूब पे या फिर फेसबुक पे, सोशल मीडिया पे या टीवी पे जो भी आप देख रहे हैं, आ, वो तो आप देख रहे हैं, पर यहाँ आकर पता चल जाएगा कि नहीं कुछ है, कुछ अलग है, जो इतना विश्वास है, लोग इतना भर भर के यहाँ पर आ रहे हैं।
bageshwar dham में काफ़ी वीआईपीज भी आते रहते हैं, इसलिए यहाँ टेम्परेरी हेलीपैड भी बनाया गया है।
यहाँ पर आकर कुछ ऐसा फील हो रहा है जैसे प्रयागराज में जब हम लोग माघ मेला या कुंभ मेला में जाते हैं ना, तो शुरुआत जैसे करते हैं, जैसे जैसे अंदर जाते हैं वैसे ही कुछ फीलिंग आ रही है, वैसे अरेंजमेंट कुछ कुछ दिख रहा है। यहाँ पे हेलीपैड बना हुआ है और इधर छोटी सी अभी पार्किंग है। तो bageshwar dham का ये है वो पॉइंट जहाँ से आपको दो रास्ते मिल जाएंगे। मतलब वो जो हेलीपैड पीछे बना हुआ था उससे मात्र आ, मुश्किल से सौ मीटर पचास मीटर ही चल के आप यहाँ पे पहुँच जाएंगे। और यहाँ पे इस साइड अगर जाते हैं तो ये मंदिर मार्ग, परिक्रमा मार्ग, यज्ञशाला, कार्यालय मार्ग है। इधर विवाह स्थल है जो कि महाशिवरात्रि के दिन यहाँ विवाह होता है, वो भी है। और दर्शन अगर आपको करना है तो भी इधर जाना पड़ेगा, श्री bageshwar dham sarkar.
तो ये पूरा यहाँ पे बना हुआ है एरो वगैरह। खाने पीने की दुकानें भी यहीं पर आपको दिखने लगेंगी और हर तरह के खाने के पीने की चीज़ें मिलेंगी। पर एक ख़ास चीज़ आपको जो हर रेस्टोरेंट हर ढाबे में देखिएगा वो ये रहेगा, हमारे यहाँ बिना लहसुन प्याज का शुद्ध शाकाहारी पिज़्ज़ा उपलब्ध है। मतलब पिज़्ज़ा भी मिल जाएगा, लेकिन लहसुन प्याज यहाँ पे चूँकि पूरे गांव में, और कहते भी हैं कि यहाँ बिना लहसुन प्याज का सेवन किए बिना ही आपको आना चाहिए। दो दिन या हफ्ते भर पहले से ही आपको लहसुन प्याज नहीं खाना चाहिए या फिर खाना ही नहीं चाहिए bageshwar बालाजी के अनुसार।
bageshwar dham में मैं पहले बालाजी के मंदिर जाने के लिए बढ़ा। यहाँ पर आपको डेली नीड की सभी चीज़ें मिल जाती हैं और भोजन की भी यहाँ काफ़ी अच्छी सुविधा है।
आप लोग यहाँ कब से दुकान खोले हैं ये सब? एक साल से। अच्छा, उसके पहले यहाँ पे कुछ नहीं था ऐसे?
उसके पहले इतना खास नहीं था,
अच्छा अच्छा।
इतना मार्केट जो अभी ये पहले नहीं था इधर ना। नहीं, एक साल के बाद ही हुआ है।
सत्तर रुपए में भरपेट थाली है।
भर पेट जितना मर्जी इतना खाइए।
अच्छा
और सलाद अचार फ्री में, सब्जी का जितनी बार लीजिए दाल कोई दिक्कत नहीं है।
अच्छा अच्छा। और नाश्ते का पचास पचास रुपए का।
पचास में पूरी सब्जी अचार सलाद सब।
अच्छा। मंदिर के करीब धीरे धीरे मैं पहुंच रहा हूं और भीड़ थोड़ी थोड़ी बढ़ती चली जा रही है यहाँ पर। और मार्केट यहाँ पर ये आप देखोगे, मतलब वही मैं जैसा कि फीलिंग मैं बता रहा हूँ कि कुंभ मेले में जैसी फीलिंग आती है ना, कुछ वैसी ही है। और ये ज़्यादा समय नहीं हुआ है, केवल आ, साल से डेढ़ साल दो साल में ये सब धीरे धीरे डेवलप हो गया और पिछले मतलब छः महीने में तो बहुत ही ज़्यादा हुआ है। तो यहाँ पर दुकानें खुल गई हैं, खाने पीने की दुकानें खुल गई हैं, लोग इतने ज़्यादा आने लगे हैं, इस वजह से ये सब हुआ है। बाकी तो बालाजी की कृपा हो गई है यहाँ पर, बालाजी की सरकार बन गई है यहाँ पर, तो इसी वजह से इतनी भीड़ है और लोगों की श्रद्धा है, भक्ति है, और ये आगे आने वाले दिनों में बहुत ज़्यादा बढ़ेगी। फिलहाल चलते हैं मंदिर की तरफ, देखते हैं, दर्शन करते हैं।
पार्किंग से balaji mandir की दूरी केवल डेढ़ किलोमीटर है और मंदिर के आसपास यहाँ सभी मनोकामना पूरी करने के लिए नारियल बांधते हैं।
मंदिर के करीब में मैं पहुंच गया हूं और ये वही स्थान है जहां पर लोग अपनी अर्जियां बांधते हैं, नारियल बांधते हैं। कहते हैं ना बागेश्वर बालाजी के दरबार में यहाँ पर अगर आप नारियल भी बांध देते हैं और अपनी मन की जो भी आपकी मुराद होती है, जो भी मन्नत होती है आप मांगते हैं तो वो पूरी हो जाती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे बहुत सारे ये नारियल बंधे हुए हैं और लोगों की भीड़ लगी हुई है। बोलो बालाजी सरकार की।
अच्छा ये
ये प्रेत बाधा का है, ये मनोकामना का है, ये शादी के लिए है और ये संतान के लिए है जिसके यहाँ बच्चे नहीं होते।
अच्छा अच्छा
अच्छा,
ये चार प्रकार की अर्जियाँ होती हैं।
और ये किस तरह से बांधते हैं, मतलब किस तरह से करते हैं ये?
ये भी ये परिक्रमा लगाते हैं, परिक्रमा लगाने के बाद बांधते हैं, फिर दर्शन करते हैं।
कितनी परिक्रमा लगानी?
इक्कीस।
इक्कीस। तो आपको इक्कीस परिक्रमा लगानी होती है और उसके बाद बांधते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर बांधेंगे जो भी आपने मनोकामना की हुई है वो बांध देंगे यहाँ पे नारियल, और आपकी मनोकामना पूरी हो, यह मैं भी चाहता हूँ और भगवान तो चाहते ही हैं, भगवान करेंगे भी।
यहाँ से प्रसाद लेने के बाद मैं निकला बालाजी के मंदिर में दर्शन के लिए।
मंदिर के बिल्कुल करीब में आ गए हैं और भीड़ भाड़ मेरे पीछे आप देख रहे होंगे, और रोक रोक के बार बार धीरे धीरे आगे बढ़ा रहे हैं भीड़ को ताकि बहुत ज़्यादा रश ना हो। तो मैनेजमेंट काफ़ी अच्छा है और यहाँ तक पहुँचने में अराउंड आधे घंटे लगे हैं और मुझे लगता है कि इतने ही या फिर पंद्रह बीस मिनट में दर्शन हो जाएंगे। और चलते हैं आगे की तरफ।
मंदिर में दर्शन के लिए हर दिन हजारों भक्त आते हैं और बालाजी के मंदिर में आप बैग या मोबाइल तो ले जा सकते हैं, लेकिन आप मोबाइल का यूज नहीं कर सकते हैं। वहीं मंदिर में दर्शन के बाद आप अर्जी के लिए यही नारियल भी बांध सकते हैं।
bageshwar dham में दर्शन मैंने कर लिए हैं, बहुत आराम से दर्शन हुए, एक घंटे पूरे लग गए हालांकि लाइन में, पर ऐसा नहीं लाइन में बहुत धक्का मुक्की या कुछ ऐसा हो, आराम से बिल्कुल दर्शन हुए हैं। और एकदम करीब में जब आ गए तो सामने से आपको कम से कम नहीं तो लगभग तीस सेकंड से एक मिनट तक का समय मिल जाता है, और इतनी भीड़ में भी, और आप आराम से देखते हुए रुकते हुए दर्शन करते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ रही है। और ये यहाँ पे अगर आप देख रहे होंगे आ, जो मंदिर है वो आपके सामने है, यही मंदिर है जो ये आपको ऑरेंज कलर का ये दिख रहा है, मेन मंदिर यही है। और फिर यहीं पर इधर जाके लोग दर्शन करते हैं। यहीं पे आप अपना नारियल बांध सकते हैं। बाकी यहाँ पे कहते हैं धाम में कहीं भी आप किसी भी परिसर में यहाँ पे आप बांध देंगे तो आपकी मनोकामना पूरी होगी। तो सब अपनी अपनी मनोकामना के हिसाब से जो भी है जैसी भी है वो पूरी करना चाहते हैं और उसके लिए बांधते हैं। बाकी विश्व का हमारे कल्याण हो, आगे बढ़े हम और बस तरक्की करते रहें, सब अच्छा हो, यही मन से कामना है भगवान से। और हर भक्त कुछ ना कुछ अपने मन में लेकर आता है, भगवान करे उनकी सबकी इच्छा पूरी हो। और बाकी आ, अभी यहाँ पर और भी जगहों पर जाते हैं और जो यहाँ का मेन प्रवचन स्थल है वहाँ पे चलते हैं और वहाँ पर भी देखते हैं क्या चीज़ें हैं।
तो बस गए हो हाँ?
हाँ, दस हजार को ढाबा लाए, तीन हजार इतने के लगावे के दे रहे।
अच्छा अच्छा, लगाने के लिए तीन हजार रुपये महीना।
हाँ, छह हजार जो दे रहे ढाबा को दे रहे।
अच्छा अच्छा, ढाबा रहने के लिए
हाँ, दस हजार को।
महीना।
हाँ, दस और छह सोलह हजार न कर जाए, जिसमें फिर जो बचत हो जाए सौ दो सौ दिन, दिन के मतलब वो बचते हैं।
अच्छा अच्छा, हाँ, बाकी बाबा की कृपा है।
हाँ, उनकी मर्जी जितने बच जाए।
नहीं नहीं, बिल्कुल अच्छी बात है।
तो इसको आप लोग यहाँ पे मतलब यहाँ बाहर से आके यहाँ पर रह गए, पहले रोजगार नहीं था यहाँ पे आ गए तो आप लोग का हो गया सब।
हाँ हाँ। नहीं नहीं, मजदूरी करते थे बाहर, जो कहीं उस तसला डालवे से साजो तो है, इसलिए जो धंधो कर रहे हैं।
अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया किया यहाँ पे आ गए। दर्शन करने कब आए थे आप यहाँ पे?
हम हम पाँच में आते हैं जुलाई में।
इसी जुलाई में आप आए थे, तो मतलब आपके ऊपर भी बालाजी की कृपा हो गई।
हाँ हाँ हाँ
<laughs> बालाजी के सामने ही बैठा लिए, बालाजी बैठा लिए यहीं पर।
हाँ।
<laughs> हाँ, यहीं पे प्रसाद है, बढ़िया दुकान खुलवा दी है। अब जा रहा हूँ मैं सभा स्थल की तरफ और वहाँ भी देखते हैं कैसी भीड़ भाड़ है। यहाँ पे तो अभी जैसे दर्शन करके निकले आ, तब तो फटाफट एकदम लाइन चलने लगी और मतलब दस मिनट में भी दर्शन हो जा रहे थे। तो टाइम टाइम की बात है। और चलते हैं और आगे की तरफ। शनिवार मंगलवार को आपको यहाँ पे ज़्यादा भीड़ देखने को मिलेगी। आ, बाकी टाइम में मतलब दर्शन एक घंटे में हो जाते हैं, कभी-कभी हो सकता है दो घंटे लग जाए, पर कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि दस से पाँच मिनट में भी, मतलब मेरे बाद जैसे हुआ दस से पाँच मिनट में भी लोगों को दर्शन हो जा रहे थे। बालाजी की कृपा जिसके ऊपर जैसी रह जाए। तो आपको पाँच सौ रुपये में यहाँ पर रहने के लिए रूम वूम मिल जाएगा, लेकिन इससे सस्ते ऑप्शन भी मैंने पता किए हैं और इससे सस्ते में भी कुछ जगहों पे मिल जाते हैं। मतलब दो दो सौ रुपये में, सौ रुपये में भी अरेंजमेंट है कुछ जगहों पर। और बाकी शुरुआत में तो निःशुल्क भी है, तो निःशुल्क अगर नहीं है पैसा तब भी आप यहाँ पर आ सकते हैं। तो हर वर्ग के लोगों के लिए है। हाँ, उच्च वर्ग लोगों के लिए उनको खजुराहो में रहना चाहिए क्योंकि यहाँ पे कोई होटल वगैरह नहीं है। अकेले पचास का दर्जन। तो यहाँ पर अभी मैं अन्नपूर्णा भवन की तरफ जा रहा हूँ और जो सभा स्थल है उसकी तरफ जा रहा हूँ। और रास्ते में मुझे दिखा है ये एक अवध की रानी की रसोई, और यहाँ पर आप खाना पीना कर सकते हैं। सत्तर रुपये थाली मैंने अभी पूछा है तो इन्होंने बताया है। और कुछ इस तरह से बिठा कर आपको यहाँ पर खाना वगैरह परोसा जाता है, खिलाया।
चैनल भी है क्यून ऑफ अवध के नाम से,
अच्छा, आपका चैनल भी है। कहाँ से हो आप लोग वैसे?
दिल्ली से।
दिल्ली से हो आप लोग, तो यहाँ पर आ गए।
ये अपना ही प्लॉट है।
अच्छा, आपका प्लॉट है, तो कब से यहाँ पर आप हो?
एक्चुअली लिया तो छह महीने पहले था।
अच्छा, छः महीने पहले आपने ले लिया था यहाँ।
हाँ जी, सेटअप अभी किया है।
अच्छा अच्छा, सेटअप अभी किया, बहुत बढ़िया। बालाजी आपको यहीं पे बुला के रख लिए हैं अपने पास में, सेवा करना करवा रहे हैं, बढ़िया। हम लोग वाराणसी से, यू पी से।
जय सिया राम।
जय सिया राम, जय बालाजी।
आप कहाँ से भैया?
वाराणसी से हूँ मैं, वाराणसी जी जी। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये रहने का भी अरेंजमेंट है, और ये यहाँ पर आप सौ रुपये मात्र देकर पर पर्सन रह सकते हैं। तो रुकने का बस आपको एक गद्दा मिल जाता है, बाकी यहाँ पे आप रुक सकते हैं आराम से।
इसके कुछ आगे बढ़ने पर यहाँ संकल्प स्थल है, जहाँ आपको पंडित धीरेन्द्र शास्त्री द्वारा हिंदू राष्ट्र, कैंसर हॉस्पिटल जैसे ढेरों संकल्प की जानकारी मिलेगी।
bageshwar के महाराज जी बोलते हैं साधु जी, तो यहाँ पे जैसे जैसे आगे बढ़ रहे हैं आ, साधु जी हमारे जो है उनकी भीड़ बढ़ती जा रही है। मतलब यहाँ पर हनुमान भक्त हमारे जो है वो आ, भक्त बढ़ते जा रहे हैं।
और जल्द ही मैं उस पंडाल में पहुंच गया जहां पंडित धीरेन्द्र शास्त्री समय समय पर सभा करते हैं और उनके अलग-अलग जगहों पर होने वाली सभा की शेड्यूल की जानकारी के लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है।
पंडाल के अंदर मैं अभी प्रॉपर तरीके से आ गया हूँ और अभी यहाँ पर एक महाराज जी बैठे हैं जिनका सत्संग चल रहा है। और यहाँ पर ये अगर आप देखेंगे तो लाखों की भीड़ तो नहीं कहूँगा मैं, लेकिन दस हज़ार से पंद्रह हज़ार लोग यहाँ पर ज़रूर होंगे। तो इतनी भीड़ है यहाँ पर केवल सत्संग सुनने वालों की। और जब महाराज जी आते होंगे, जो कि सुबह ही आके जा चुके हैं, तो मैंने पूछा यहाँ पे तो सुबह ही आए थे दस ग्यारह बजे करीब, उसके बाद जा चुके हैं। तो ठीक है, दो घंटे तक थे तो काफ़ी भीड़ थी, लेकिन अभी भी कम नहीं है। हाँ,
छह लाख भीड़ थी सुबह, गुरुजी ने बताया है।
अच्छा
हाँ चले गए ना तो आधे उना रहे अभी।
अच्छा, आप लोग कहाँ से आए हो?
हाँ हम तो
यू पी से। यू पी से। आप दर्शन किए?
हाँ हाँ जी किए, बहुत अच्छे किए
अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया।
डिस्ट्रिक्ट हाथरस।
पहली बार आए हैं आप?
हैं तो आए तो पहली बार ही।
पहली बार आए हो। कहाँ से आप आए हो?
हम महाराष्ट्र खोपोली से आए हैं।
अच्छा अच्छा, अर्जी लगाने आप लोग आए हो।
हाँ, अर्जी लगाने आए हैं और दर्शन करने आए हैं।
तो कब से आप लोग यहाँ पर हो?
हम यहाँ पिछले पाँच दिनों से हैं और आगे भी दो दिन रहने वाले हैं।
अच्छा, पहले भी आए हैं आप यहाँ?
नहीं, पहली बार आए हैं।
पहली बार आ रहे हो आप?
हाँ, तीन चार महीने से जुड़े हुए हैं बाबा जी से यूट्यूब पर।
अच्छा, तो मतलब मानते हो आप लोग?
बहुत मानते हैं।
मानते हो आप लोग? क्योंकि बहुत लोग बोलते हैं कि सच है नहीं है, ऐसा बोलते हैं। आप लोग सब सही है।
नहीं, सच है, हम तो बोलेंगे कि सच है।
आप कहाँ से आए हो?
मैं बम्बई से आई हूँ, बसई से, बसई वेस्ट से, चुन्ना गांव। मेरे बेटे की अर्जी लेके आया हूँ।
अच्छा अच्छा, पहले भी आ चुके हो आप?
नहीं, पहली बार आ रहे हैं।
अच्छा, पहली बार आ रहे हो आप। तो यहाँ आपका कैसे आपको पता चला है?
यूट्यूब पे।
यूट्यूब के थ्रू ही पता चला है। बहुत बढ़िया।
अच्छा लगा, भगवान श्रद्धा है, भगवान ठीक करेंगे चाहिए।
कब से आप यहाँ पर हो?
मैं भी पाँच दिन से मैं भी हूँ।
अच्छा, पाँच दिन से आप यहीं पर। तो रहते कैसे हो आप लोग यहाँ?
हाँ हाँ, और रूम लिए हैं,
अच्छा, रूम लिए हो। कितने का रूम मिला है?
भाड़े से लिया है रहने के लिए।
कितने का रूम मिला है?
रूम इतना महंगा नहीं है,
खाना पीना लेके एक दिन का तीन सौ रुपये जाता है एक आदमी।
तीन सौ रुपये एक दिन का।
हाँ, बढ़िया।
टॉयलेट वगैरह सब मिल जाता है उधर?
हाँ, सब टॉयलेट, गादी सोने के लिए, ब्लैंकेट, चाय, खाना पानी सब।
सब मिल जाता है।
हाँ, तीन सौ रुपये।
व्यवस्था अच्छी है, कोई समस्या नहीं होती इधर?
अच्छी है, अच्छी।
अच्छी है। और आ, इनके मतलब महाराज जी की तरफ से आ, महाराज जी के जो लोग हैं इन ये कैसे हैं, मतलब क्या है?
महाराज जी की तरफ। हाँ, अच्छे हैं, अच्छे हैं।
अच्छा है सब।
हाँ, कॉपरेट करते हैं वो लोग, कुछ भी प्रॉब्लम हो सुनते हैं।
अच्छा जी, नहीं बिल्कुल, मैंने भी ये चीज़ देखा है कि मंदिर में भी जब मैं गया था तो मंदिर में दर्शन के लिए तो जनरली क्या होता है कि जल्दी जल्दी धक्का दे के भगा देते हैं, दर्शन नहीं होते, पर यहाँ पे बिल्कुल आराम से कोऑपरेट किए हैं महाराज जी के लोग जो है, तो वो चीज़ काफ़ी मुझे सही लगा और दर्शन का भी काफ़ी अच्छे से हुआ। मेरा भी एक्सपीरियंस पर्सनली काफ़ी अच्छा रहा है। बोलो बेटा,
बौक छै अहाँ बोलिए खातिर एलियै की बोली कहलकै एहिठाम देतै।
अर्जी लेकर आई है?
हँ, कुछो ए बौके बता लए के एलियै रहए, कहलियै कि जे एहिठाम नहि साफे नहि बोलै छै।
अच्छा, हुआ कुछ? बोलता नहीं है? अच्छा, सांप नहीं बोलता है।
नहि, वही कर लगाया।
इसी की अर्जी लगाई है आपने? बस बालाजी कर देंगे सब चीज, सब पूरी करेंगे।
हँ,
सबकी अर्जी लगाई है गुरुजी ने, सबको बोला है, सबकी लगवाई है।
हाँ,
सुबह
बहुत दूर से एलियै, मधेपुरा जिला से एलियै।
अच्छा अच्छा, तो यहाँ पे अभी आप लोग क्यों बैठे हैं? अभी इंतजार कर रहे हैं?
कथा होगी।
अच्छा, इसके बाद
हाँ, कथा हो गई और रात प्रोग्राम हुआ है पूरी रात। कभी सम्मेलन हुआ है, उससे पहले वो हुआ है, रासलीला हुई है यहाँ पे, बहुत अच्छा प्रोग्राम हुआ है, पूरी रात देखा है हम लोगों ने, पूरी हाँ पूरी रात चला है।
अच्छा अच्छा, पूरी रात भर चला है? अच्छा, दो बजे तक। अच्छा, दो बजे तक।
हाँ, बहुत चला है।
bageshwar dham में bageshwar maharaj जी यहाँ पर हर साल महाशिवरात्रि के दिन विवाह करवाते हैं, कन्या विवाह कराते हैं। इस साल भी एक सौ इक्कीस कन्याओं का विवाह हो रहा है यहाँ पर, और उसके लिए यहाँ पर आ, जो भी आ, भेंट दी जाती है विवाह में वो सारी आप देख सकते हैं रखी हुई है ढेरों यहाँ पे, जिनकी भी है हर की अलग अलग है। और बेड है, सोफ़ा है, अलमीरा है, ड्रेसिंग टेबल है, सूटकेस है, मेकअप किट है, कूलर है, डाइनिंग टेबल है, दो सिलेंडर भी है, इवन फ्रिज है। तो ये सब चीज़ें देखने को आपको मिलेगी। कुकर है, पंखा है, टीवी है। तो ये जो भी भेंट दी जाती है वो यहाँ पर रखी गई है।
यहाँ पर अन्नपूर्णा भंडारा में आपको निःशुल्क खाने की भी सुविधा मिलती है। वैसे यहाँ मार्च से अक्टूबर तक काफ़ी गर्मी रहती है, तो यहाँ आने का बेस्ट टाइम नवंबर से फरवरी का ही होता है और यहाँ की सभी प्लेसेस के लिए एक दिन काफ़ी है।
bageshwar dham क्या आपने वीडियो पूरा देख लिया होगा। अब यहाँ पर आपका पूरा विजिट करने में और सब चीज़ करने में कितना खर्चा होगा, बहुत सीधी सिंपल भाषा में अगर समझाऊं, अगर आप चाह लें तो शून्य। आप बिना कुछ खर्चे के यहाँ पर घूम सकते हैं, यहाँ पर दर्शन कर सकते हैं, अर्जी लगा सकते हैं। क्योंकि यहाँ तक जो आप आएंगे, मतलब कि आप मात्र स्टेशन से पचास रुपये में यहाँ तक आ सकते हैं और उसके बाद आपको करना क्या होगा, सिर्फ उसके बाद यहाँ पर खाने के लिए व्यवस्था है ही, रहने के लिए निःशुल्क व्यवस्था है ही, मतलब दोनों चीज़ें आपकी निःशुल्क हो रही हैं। फिर आपको क्या है, फिर उसके बाद बस आपको मंदिर में जाके दर्शन ही तो करना है और दर्शन करके आप वापस चले जाओ। तो उस हिसाब से देखा जाए तो कुछ भी खर्च नहीं है। सेकंड थॉट अगर आता है कि भाई नहीं थोड़ा ठीक से रहना है, तो उसके लिए आप मतलब वो भी सस्ते में अगर करना है तो यहाँ पर सौ रुपये का, जैसा कि मैंने आपको दिखा दिया, सौ सौ रुपये में स्टे है और वो आप कर सकते हैं। तो वो अगर बजट थोड़ा सा भी अगर खर्च भी करने चलेंगे तो पाँच सौ हज़ार रुपये खर्च होंगे। और थोड़ा बेटर बजट अगर रखना चाह रख रहे हैं और आप थोड़ा और अच्छे से रहना चाहते हैं तो आपको करना क्या होगा, स्टेशन से आपको खजुराहो जाना पड़ेगा और खजुराहो में जाकर आप स्टे करें। वहाँ पे आपको हज़ार रुपये तक में रूम मिल जाएगा पर नाइट के लिए। एक नाइट के लिए आप यहाँ पे आ सकते हैं और फिर उसके बाद आप खाने पीने का भी वहीं पे खजुराहो में भी रख सकते हैं, यहाँ पे भी रख सकते हैं। दो चार सौ पाँच सौ खर्च होंगे तो मतलब शायद पंद्रह सौ दो हज़ार रुपये में तब तो आप बहुत आराम से यहाँ पर घूम लेंगे। बाकी आप अपने शहर से यहाँ तक खजुराहो तक जिस भी माध्यम से आ रहे हैं उसका खर्चा अलग होगा। तो पूरी जानकारी, पूरी डिटेल मैंने दे दी है, जिससे आपकी ये जो सफ़र रहेगा आसान हो जाएगा और मतलब कोई भी मनोकामना हो तो वो आप यहाँ पर आकर अर्जी लगा सकते हैं, जो बालाजी की कृपा से मुझे लगता है भाई पूरी होगी ही होगी। सो, आपके लिए पूरी इन्फॉर्मेशन मैंने दे दी है और भी कोई डिटेल के लिए आप हमारी ट्रैवल कंसल्टेंसी पे कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसके लिए डिस्क्रिप्शन में डिटेल है। सो मेक श्योर नेचर को क्लीन और ग्रीन रखें। चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। आज के लिए इतनी इन्फॉर्मेशन थी। जय बालाजी।